नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज मैं बात करने जा रहा हूँ Himachal Pradesh state electricity board ने जो कुछ एक पोस्टें निकाली हैं इंजीनियर्स की, जेईज़ की जो पोस्टें निकली हुई हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे कि कौन सी पोस्टें निकली हुई हैं, किस तरह से उसका फिलिंग क्राइटेरिया रहेगा, आपकी एजुकेशन Qualification क्या चाहिए उसके लिए, तो इन सब के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं डालता रहता हूँ। और शेयर, लाइक और कमेंट करके जरूर बताएँ कि वीडियो किस तरह से लग रही है। तो चलो स्टार्ट करते हैं और वीडियो को एंड तक देखें, तभी आपको पता चलेगा कि आपकी Qualification जो है वो मैच कर रही है, इस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो कि नहीं हो, और किस तरह से फॉर्म भरना है वो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। चलो चलते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कंटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे उन्होंने अपना नंबर डाला है electricity board ने, तो यहाँ पे आप कॉल कर सकते हो अगर आपको कोई। तो आप देख सकते हो ये नौ आज की डेट की नोटिफिकेशन निकली है नौ छः दो हज़ार बीस की, और chief engineer HP state electricity board limited Dharamshala से और शिमला से लेटर है regarding filling up the sorry आप देख सकते हो regarding filling up the vacant post of the junior engineer electrical and junior engineering civil and mechanicals. तो बात कर लेते हैं कि ये जो मीटिंग हुई थी सताईस बारह दो हज़ार उन्नीस को, उसके रिगार्डिंग, उसके बाद लॉकडाउन रहा है, तो उसके बाद लॉकडाउन खुलने के बाद ही अभी ये डिसीजन लिया गया है इन पोस्टों को फिल करने का। तो आप देख सकते हो यहाँ पे यूनियन engineering electrical की 200 पोस्टें हैं। I think ये बहुत ज़्यादा पोस्टें हैं, तो अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर रहे हो, जैसा स्टडी कर रहे हो, तो you can easily crack the exam और आपको जॉब मिल सकती है। दूसरे नंबर पे है यूनियन engineering civil की है, इसमें 50 पोस्टें हैं, और third junior engineering JE mechanical की पोस्टें हैं। ठीक है, तो अभी हम बात कर लेते हैं कि जो ये जो होने वाली है recruitment वो किस बेसिस पे होगी। तो आप देख सकते हो ये अमेंडमेंट नया हुआ है आर पी एन डी रूल पे, जो कि तीन छः दो हज़ार बीस को किया गया है। ठीक है, तो आपको जो अमेंडमेंट हुआ है इसमें जो नए रूल बना है R P R and P rules बने हैं जो तीन छः दो हज़ार बीस के, उसके अकॉर्डिंग इसकी recruitment रहेगी और उसके अकॉर्डिंग ही जो इसकी एजुकेशन Qualification रहेगी वो होगी। तो अब बात कर लेते हैं हम कि इसके लिए एजुकेशन Qualification क्या रहेगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, तो आप फर्स्ट यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे क्या Qualification रह रही है। Minimum matriculation with the diploma in electrical engineering, जहाँ फिर होनी चाहिए electrical and electronic engineering from a recognised institute and board university duly recognised by the centre and state government for JE electrical post.
तो इसमें डिप्लोमा होगा और जो इसमें अमेंडमेंट किया गया है, अमेंडेड प्रोविज़न है इसमें, तो डिप्लोमा और डिग्री इन इलेक्ट्रिकल engineering और electrical and electronic engineering from a recognised board institution university. तो सिंपली मैं आपको बताऊँ तो इसमें पहले था कि डिप्लोमा वाला ही अप्लाई कर सकते थे JE के लिए। आप क्या कर सकते हैं, डिप्लोमा और डिग्री दोनों वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। जो ये वाला नया अमेंडमेंट किया गया है जो तीन छः दो हज़ार बीस को किया गया है, इसके अकॉर्डिंग क्या है, आप डिप्लोमा या डिग्री होल्डर हो इलेक्ट्रिकल engineering में और इलेक्ट्रिकल में और इलेक्ट्रॉनिक engineering में, तो you can easily apply for this post. तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट इन्होंने IT के लिए डाला हुआ है, तो IT की ज़रूरत नहीं है, जो जो पोस्ट निकली है मैं उन्हीं की बात करता हूँ। तो इस तरह से आप ये देख सकते हो, सिविल के लिए भी सेम प्रोविज़न है। पहले यहाँ पे डिप्लोमा होता था, मैट्रिक होनी चाहिए minimum with diploma in civil engineering, और अब जो अमेंडमेंट किया गया है इसमें, उसमें उन्होंने बोला है कि आप डिग्री और डिप्लोमा होना चाहिए आपका सिविल engineering का फ्रॉम स रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट। तो इसके लिए भी आपके पास अगर डिग्री और डिप्लोमा है तो दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें भी पहले एग्जिस्टिंग जो प्रोविज़न था जूनियर engineering मैकेनिकल के लिए, इसमें भी पहले मिनिमम मैट्रिक होती थी और डिप्लोमा होना चाहिए था आपका। अब आप क्या कर सकते हो, डिप्लोमा और डिग्री दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। डिग्री और डिप्लोमा आपका किसमें होना चाहिए, मैकेनिकल ऑटोमोबाइल engineering में, तो इन आप इन दोनों के साथ इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ये थे जो नई न्यू अमेंडमेंट हुए हैं, तीन छः दो हज़ार बीस को की गई हैं ये अमेंडमेंट। आप देख सकते हो यहाँ पे डेट जो electricity board द्वारा नए R and P rules create किए गए थे। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने बताया कि किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो इन पोस्टों के लिए और क्या इसका प्रोविज़न रहेगा, क्या इसकी एजुकेशन Qualification रहेगी। अगर आपको कोई भी डाउट है इसके रिगार्डिंग तो you can call. मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको जो नंबर है मैं एक बार दोबारा से बता देता हूँ कि आप इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हो। और एक और चीज़ कि आप अगर आपने डिग्री और डिप्लोमा किया हुआ है इन तीनों ही ब्रांचेस में तो you can apply for this post, जो कि पहले आप अगर आपकी डिग्री होती थी, बीटेक होती थी तो आप अप्लाई नहीं कर सकते थे। अब आप पॉलिटेक्निक हो या फिर आपने बीटेक कर रखी है, दोनों ही अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी जाएगी डिपार्टमेंट द्वारा। यहाँ पे भी इन्होंने फ़ोन नंबर दे रखे हैं, आप इन पे भी जा सकते हो और इनकी ईमेल आईडी है, इस पर ईमेल भी कर सकते हो और इनकी साइट पे भी आप जा सकते हो। तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने बात की है। इसमें 500, 200 इलेक्ट्रिकल की पोस्टें हैं, 50 सिविल की पोस्टें हैं और 20 मैकेनिकल की पोस्टें हैं। Thank you. ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you.